धर्मस ही अप वर्गस्या ना अर्थो अर्था या उपकल्पते ना अर्थो अर्था उपकल्पते ना अर्थो अर्था उपकल्पते नार्थस्य धर्मकांतस्या, कामुला भायी स्प्रता, धर्मस्य ही अपवर्गस्या, नार्थो अर्धाय उपकल्पते, नार्थस्य धर्मकांतस्या, कामुला भायी स्प्रता, कार्थ है, समस्त, वित्ती परक, कार्य, निश्चेही, परम्मोक्ष के निमित होते हैं, उन्हें कभी भौतिक लाब के लिए संपन नहीं करना चाहिए, तो समस्त वित्ती परक कर निश्चेधी, परम्मोक्ष के निमित होते हैं, वित्ती परक, उन्हें कभी भौतिक लाब के लिए संपन नहीं करना चाहिए, वित्ती परक क्या है, जैसे वृत्ती परक हमारी वृत्ती क्या है कोई विक्ती बालकाल से नाचने का शोकीन है कोई आर्ट बनाता है ड्रॉइंग बनाता है कोई गीत गाता है कोई लड़ता है कि पुलिस में जाओंगा कोई चोर बनूगा डॉन भी तो होते हैं उनकी भी पहले ऐसी प्लानिंग हो कोई निंग करने में शौकिन होते हैं बचते वो मा के साथ कढ़ाई है निक जो वृत्ति है बाल काल से बच्चे के अंदब बड़े उने पर कार निश्री परम मुख्श की नेमित होते है यह वृत्ति किसली tutti जाती है ताकी कlvania प्राप के लिए संपन नहीं करना चाहिए यानि कि मानना अगर कोई गा सकता है तो उसको इंडियन एडल में जाने की बजाए भगवान के लिए भजन गाना चाहिए खुकिंग कर सकता है तो इसको इंडियन रूपी किताबे छापने से अच्छा है कुछ हरी की किताबे लिखे जाएं इस तरह जो विर्त्ती परक कर रहे हैं लोग उसे अपने भौतिक लाप कर इस्तिमाल करते हैं परंद वृत्ती मिली किसलिए है मोक्ष के लिए इसके अलावा रिष्यों के अनुसार जो मनुष परम वृत्ति धर्म में लगे हैं उन्हें इंद्रित्रित्ति के विकास ये तू भहती कलाप का उप्योग कदापी नहीं करोना चाहिए तो जो लोग कम से कम धर्म के रास्ते पर हैं उनको तो कम से कम अपने आपको इस इंद्रित्रित्ति से बचाना चाहिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमो विष्ण बादाय क्रिष्ण प्रेश्टाय भूतले श्रीमते बक्ति वेदान्त स्मामीति नमस्ते सरस्वते देवे कोरवाणी प्रचारिडे निर्विशेश्या शुन्दावादी पास्चा प्रिद्वेश्युताविडे जैशे क्रिष्टा चैतन्या प्रभू निक्रानन्दा श्री अत्वेक्रणादन श्रीपासाजिगौर बक्तरिद्वेश्युताविश्युताविश्युताविश्युताविश्युताविश्युताविश्युताविश्युताविश्युताविश्युताविश्युताविश्य योक में धर्म से ही अपवर्ग से धर्म से को वृत्ति का है यानि कि बालकाल से वेक्ति की वृत्ति क्या है धर्म जीवात्मा का धर्म ही है भगवान की सेवा करना लेकिन वो इतने सारे कारे करता है इंद्रव तरिप्ति के वो उसकी वृत्ति है नहीं तो अपने आपको जबरदस्ती लगाता है संसार में अपवर्ग स इसको पवर्ग करते हैं यानि यह परिश्रम करते क्यों से यानि पर काम करते हैं में ये करना है, मुझे वह करना है, हमें बेटे को वहाँ बनाना है, अच्छा डांसर बनाना है, अच्छा सिंगर बनाना है, अच्छा पैसे वाला बनाना है, अच्छा भोग करने वाला बनाना है, अच्छा कुक बनाना है, अच्छा अच्छा के चक्कर में वो अपनी वृत् लिखते हैं हम पूर्व में बता चुके हैं पूर्ण ज्यांदता बहुतिक अस्तत्त से विरक्त श्री भगवान के शुद्ध भक्ति में सेवा के पीछे-पीछे स्वता आ जाते हैं किन्तु कुछ मनुश हैसे जो मानते हैं कि धर्म सही समस्थ प्रकार की वृत्तियां बहुत सावन आगया जी सावन आगया चलो कहां चलो कावन उठाने चलो क्यों चलो क्या मिलेगा उससे धन मिलेगा सुख मिलेगा शक्ति मिलेगी बल मिलेगा जो मानते हैं कि धर्म सही समस्थ प्रकार की वृत्तियां बहुतिक लाब के निमन हैं संसार की किसी भी भाग में किसी भ व्रत्ति के बदले कोई ना कोई भौतिक लाव प्राप्त करना चाहता है। यहां तक कि वैदिक साहित में भी समस्त धार्मिक क्रत्यों के लिए भौतिक लाव का प्रलोभन दिए रहे हैं। अब पुरान लिखे गए हैं वेद व्याज़ जी ने वेद लिखे। वेदों के बाद उन्होंने वेदान्त सूत्र लिखे उपनिशत लिखे जितने अध्याए वेदों में हैं तक्रीबन 1100 करीब उपनिशत आते हैं जिन में से 108 प्रमुख हैं तो इस तरह से 108 मुख हैं फिर वेदों के वेदान्त सुत्र उपनिशतों के अलावा फिर उस पर भागवत पुरान आदी लिखे गए शोती स्मृती इतिहास अरन्यक धर्शन बहुत कुछ लिखा गया शास्त्रों में और सब कुछ कोई भी कुछ भी पढ़ने लगया तक है शास्त्री पढ़ रहे हैं तो लिखा है कि बहुत इगलाब के प्रलोबन दिये गए हैं सच बात है पदम पुरान में इकादिशी की महिमा लिखी गई है इकादिशी करोगे तो आपको ये इतने इतने धन देने के बर सब्सक्राइब कोई विक्ति कितना भी माला जपे एक जूतिश अचार मिल जाए और कहें तुमारी कुंडली में शनी भारी है तो वो चालब हो जाएगा शनी वार को तेल चड़ाने सुबह अरे ग्रिष्णा चपेगा शाम को तेल चड़ाएगा अब कुछ लोग वाट्सअप में रोज नहीं मैसे भेशते हैं सोमवार को बाबा भोले की जाए मंगवार को बजरंग बली की जाए बुद्वार को काणपती की जाए प्रसवद्वार को गुरुदेव की जाए शुकरवार को संतोशी मतागी शनीवार को जैशनीदेव प्रलोभन से आकरश्ट होता है क्या वो गलत है क्या वो गलत है वो गलत नहीं है उनका अस्तर अभी भगवान की बक्तिक अस्तर नहीं है दूसरी क्लास में पढ़ने वाले बच्चे से बोलो दो में से पांच गए तो कितने बच्चे पड़ा लिखाने हो गए दो में से बमुआ कि क्योट होती है उसे बो ci ice क्योता है बोलैंत क्योट है लेकिन क्यों क्योता है इंजिंग पढ़हई नहें दो उससे दी तरह से डूसरी और पढ़ने वाला बच्या अपनी ज्यान से रही है अच्छानली नहीं है अपने तरविर ब्रत्यों के इस चख्र में तताकतित धार्मिक्ता भी आती है तताकतित धार्मिक्ता यानि भगवान कृष्ण के मंदिर भी जाएंगे लेकिन वह कौन से भक्त होंगे तताः गतित गतित non行 जिसके बाद भ honour क्लाव और बहुतिक लाप के पश्चात इच्छा पूर्ती होती है इंद्री त्रिप्ति पूर्ण रुप से व्यस्त सभी प्रकार के व्यक्तियों का सामान निमार्ग है कि इंदुश्रीमत भागवत्मित के निर्णे अनुसार इस श्लोक में के कफन द्वारा इसका निशेद के है कर रहा है इसको भी कई जनम लगेंगे बहगवान के पार जनमें चाहें आत्मी माला भी चपेगा न तब भगवान का बात नहीं जा पायागा अगर वो इनी संसारी जल चड़ा लो और बजरंग बली को चूला चड़ा लो गलत नहीं है लेकिन एक व्यक्ति जो उच्छा सरबर चला एमटेक में चो चला गया वो बोले आज मैं फिर से दूसर कर चुका है तो वह उसी प्रकार से है कि हम एक बार हरी नाम तक पहुंच गए और फिर वापिस उसी स्तर पर आ रहे हैं फिरनी चरूरत जाने की मनुष को चाहिए कि वह केवल बहुतिक लाप के लिए कोई वृत्ति ना अपनाए ना ही बहुतिक लाप का उपयोग इंद्र सुन्दर बताया गया है कि व्यक्ति को अपनी वृत्तियों को भगवान की ओर मोड़ना चाहिए हर व्यक्ति के अंदर कोई ना को गुन भगवान का दिया हुआ है आपको उजागर करना चाहिए तो इस जीवन का मूल मकसद क्या है मूल मकसद है क्रिष्ण की प्राप्ति क् लक्ष क्या रेफ Lazarus तो जीवन का लक्ष र्ची आप लोग लिख लो जीवन का लक्षiben मैं इसे एक टिइश्ण प्रेम की लालसा में प्रेम पहीर नहीं तो कर्ष्ट49 की लालसा ऑने चाहते है या कहें क्रिष्ण किछन से मिलने की लासаться कि र्लोग हैं कि है कि कने लोग जो कृष्ण से मिलना चाहते जिसे आप लोगि कभी कई टोरांसा को कैसे बनाया जाएं लोग किसी घर में कोई बीमार हो जाएं तो क्या करेगा भग्षाइब कि नौकरी चूट जाए माला करते हो मन में निया प्रवो नौकषी लगवाग तो तो हमारे अनमन में बहुत ही कामना आती है हमारे मन में लेकिन जीवन का लक्ष क्या है कृष्ट मिलन की तो रुपको स्वामी ने एक श्लोक बोला है बोली मेरे साथ में उत्साहात निश्या धेवयात ततत कर्म प्रवर्तना असंगत्यागासतो वृति शडवेर भक्ति प्रसद्यती भक्ति करसे आगे बढ़ेगी कृष्ट से मिलन करसे होगा यह अच्छे कारण बताये हैं शिलारूपको सामी ने अपने ग्रंथ उपदेशामरित के तीसने नमबर श्लोक में वो कहते हैं पहला उत्साहित उत्साह कितना उत्साह होना चाहिए ब अले किष्ट पहला क्या है उत्साह उत्साह ही तरह नची भक्ति के भगवान से मिलने की लाज़सा अपने कमरे में जहां पढ़ते हैं बैठते भजन करते हैं उस ठान में लिक देना चाहिए कि क्रिश्ट से मिलने का ही जीवन का अंतिम नक्ष है उत्सहा कैसा उत्सहा होना चाहिए शील हरिदास ठाकुर भ्रह्मा जी के अवतार हुमारे शास्त्रों में उनको वर्रन किया गया तो भ्रह्मा जी ने जब भगवान के बच्छे चुराए तो उनको श्राप दिया उन्होंने कहा मुझे ऐसे परिवार में भेजो मैंने आपके प्रती बड़ा अपराज कर दिया है तो पश्यताप करने के लिए भगवान कृष्ण ने भ्रह्मा जी को एक मुसल्मान खांदान में जनम दिया यवन खांदान लेकिन बालकार से ही जब वो बड़े हो रहे थे तो क्योंकि भ्रह्मा जी है तो भजन करते थे भगवान के न अद्वैत अचारिया स्वें महाविष्णु है तो महाविष्णु से दिक्षा प्राप्त करके और हरिदास ठाकुर भजन करते थे लेकिन जो वहां के राजा थे मुसल्मान तो वह खांसाब विरोधी हो गए और ने गा इसको मारो सत्रा बजारों में मारा गया आपको 17 बयार तो छोड़ो आपको आपस के 2-3 डोग मार दे न और और मार तो छोड़ो कुछ बारने वाली बाते ही मार दे न तो तुरंड आपका संग छोड़ जाता है लोगों के अंदर इतना एंकार ब़ा हुआ है और आपस के भग तो छोड़ो गुरू यो अगर न यूख्ब का मार्ग भगवान को प्राप्त करना बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत character मांजा, बोल मैं मर गया, मैं ठगया, मैं मर गया, ऐसा तो बोल सकता है तो अगर तू नहीं मरेगा, तो हम मरेंगे, क्योंकि खान साथ हमें मार देंगे, तो हमारी रक्षा कर, हरदास ठाकूर बाइस बज़ार में पिटने के बाद भी इतने उत्साई थे खंड खंड जाए देई जाए यदि प्राण तब उतना बदने छड़े हरी नाम पर भी मेरा हरी नाम नहीं छोड़ेगा चाहिए मेरे शरी के टुक्रे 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 का लो एसा उनका भाव तो बोले हम तुझे मान गए तो बहुत महान बक्त है आयते नहीं पड़ेगा काफिर बनके रहेगा सुनेगा लेकिन हरी नाम नहीं चोड़ेगा वा तेरा उत्सा बहुत सुन्दर है लेकिन हमारी तो सोच क्योंकि हमने सुना वैश्णव जो होते हैं वो हरी नाम में में बाहुत करके गंगाजी में भाण तुम मर जाओंगा तभी तो पानी में भिकूँगा और कहना उसका लाश्च क różne संसकार कर दिया और उठाकर के ऑनोनाने उनको गंगाजी में भेग दिया तो वो लोग तो बच गए खांग भों बहुत अच्हा हुआ लेकिन उदर हर्दास ठाकूर दीरे दीरे रस्यां खोल के पानी के मद्धिवाग से और दूसरे किनारे कहीं निकले और वहां जाके प्रचार चाहनू कर गया कि हरी कृष्ट महामन से बढ़कर कि संसार में और कुछ भी यह उत्सा चाहिए यह उत्सा चाहिए ऐसा उत्सा नहीं चाहिए कि सोमवार को जल्वी चड़ा रहे हैं क्या करें जी घरवाले ने मानते जी क्या करें जी घरवाले आपको मारतों नहीं रहे बारीस बजारों में फिर भी आपको छूड़ जाता क्योंकि आपकी निष्टा नहीं है उत्सा नहीं कि गुरु के वचन शास्त्र के वचन इन में संधे नहीं होना चाहिए अगर भागवत में लिखा है इंद्रत्रिप्ति में नहीं लगाना है कंटी पहन कर जब माला हाथ में लेकर फिर भी इंद्रत्रिप्ति में अपने शरी को लगाना तो इतो भागवत की वचन को मानना नह प्रतिस परधा के भावना जाकरत करते हैं, निंदक बन जाते हैं और धीरे धीरे बक्ती मार्ग के इस अधुत मार्ग को त्याग देते हैं, कि आयक किसलिए थे कृष्ट लेकिन हुआ कि छोग में लिखा है कि वह कि अपवर्ग मार को झोड़कर पवर्ग में हिं इंड्रित्र 해요 खिस्तप сх STEPHAN सी फर्वगर्व कर सो धर्म को पवर्ग में लगा धर्म तो करते हैं लेकिन अपनी इच्छा कामनाओं की पूर्थी के लिए कई प्रकार की चीज़ें विक्ति को रोखेंगी भजन में कूटी नाटी निशेदाचार कनक कामिनी मान प्रतिष्ठा बहुत सरार की चीज़ें चोगते हैं बहुत गहरा विश्य है तो धन आट में पैसा नाओ कौन सा विक्ति होगा जो भगवान से निकाएगा प्रभू धन तो देदू कामिनी भक्त लोग शादी के लिए दूला लोनते रहते हैं तुम भजन करने आए दूला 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 दूलने आए अब कुछ तो गुरु चोड़क चले लेका रहे आप तो अच्छा मैच्पेकिंग करते लिए आप आपको गुरु इसलिए बनाया था शादी तो करवा हो हमारे बच्चे की इसलिए तो बनवाया द॥र्माइब तो भुरू के प्रतीवो निश्चित नहीं रहते कि आज अगर गुरुन ने भुला है तो कल-कल नहीं तो परसों भकार पुल्णोंगा जहां संदेय आया वहीं भक्ति का मार छिन्न हो जाता है भक्ति में खिनता आती है भक्ति में वेक्ति को मन में लगे g Fraodar इघा कहा फ़ ज्यार में मज़ा निहारा हो अधरी हमारी बेष्टि करके चलेगा बताओ रोने लगते हैं अरे हम तो हमारे तुभेष्टि पर लगए हम excused क्यों उई क्यों हुगी तुमकी इजन की काम नहीं यानि कहीं न कहीं तुम भगवान की भक्ति का आश्र नहीं लिया है, तुमने अपनी इच्छाओं का आश्र लिया है, अपनी इच्छाओं का आश्र जब है, तो हमेशा ये दुख मिलेगा, हरी बजन करके भी दुखी हो, इसका मतलब हरी बजन तो कभी किया है, क्योंकि जहां हरी है, वहां दुख न में दो नसर्भ, या तो आपकी काम वादार रहेगी, इक्छाएं रहेंगी, हम उनवगत के घर नहीं जाएँगे, क्यों, वक्षा इजट नहीं मिलती, तुम इजट के लिए हो खवन के लिए हो, करबु जी उन्होंने हमारी बेस्टी कर दी आप के घर आपने हमारी वेश्टे खती भगत भी बाते कर रहें क्या अरे वक्तों को तो धूल धूल के अंदर बेठा दिया जाए ना रही कथा मिल रहे हैं वावावाव ु प्रभु के दर्शन परनतुत है----a। इस परकार से निश्चित हो जाएं कि हमist अवश ही भगवत प्रप्ति कराएंगा है कि रागत पर निश्चे हो गीता पर निश्चे हो संशे नां हो तो अंग 是ु संशे थीज़ा पकी अंदेता हो गया है या मनुष हो गया पर असूर कैसे होते हैं और अपर निए लिए बढ़ा नियों ता कि चोटे चोटे आसार देगे कर विर कोई किस्था सुना असुर कुमार, असुर बालक, देवता देखे बालक रूप में, राम देखे, क्रिश्न देखे, जो घगवान होकर भी बाललीला करते हैं, मनुष्ट बालक देखी हैं, असुर बालक देखे तो कहा गया आचारियों के द्वारा की संशे असुर है जैसे ही प्रता हुआ उसको अगर मारा नहीं तुरंद बढ़ा हो जाएगा और कितना बढ़ा हो जाएगा पूरे हिर्दय को घेर लेगा जहां आपकी भक्ती थी सब आदम का इतने अच्छे भक्ते प्रभुजी वो क्य कि इसलिए भक्त को तुरंत ही अपना इलाज कराना चाहिए अपने गुरु अपने वश्णवों के पास जाकर दिल की बात हमारे मन मेंसलिश आत थ котुर्चा नहीं करनी चाहिए हमारे मन में किसलिश आरा है ऐसे बहुत सारे बक्ते दस जगा फोन करते हैं आपका क्या सोचना है माता जी आपका क्या बोलना है माता जी आपका क्या कहना है प्रभु जी ऐसे करते हैं माता जी ऐसे करते हैं ये सब चर्चा करेंगे असुर मरेगा क्योंकि जिन से आप चर्चा कर रहे हैं उनके खुद के उर्दे में असुर बैटा है वो कैसे मरेंगे असुर को दो ही मार सकता है जो मुक्त गिती है तो इस प्रकार निश्चित नहीं हो पाते हैं संशे रहता है और संशे को समाप्त कर देना ही भक्ति में आकर अच्छिर करता है तिर तीसरा अंग बताया भक्ति का धहर र्यात कृष्ण अनुभूती में विल्लंब हो सकता है तो आपको कृष्ण की अनुभूती हो रही है माला जप रहे हैं बोले अभी तो नहीं होई प्रभुजी जब तो रहे है लेकर अनुभव नहीं हुआ वो आनंद नहीं आ रहा कृष्ण अनुभूती में देर हो सकती है पर छोड़ना नहीं है छोड़ना नहीं है देर तो लगती है लेकिन छोड़ना नहीं एक बार दो लोगों ने हैंड पंप से पानी निकालना शुरू किया दो मित्र थे एक हैंड पंप एस एक साइड पे था एक हैंड पंप दू साइड पे था इसने एक बार उपर नीचे किया पानी नहीं आया इसने एक बार किया पानी आ गया इसने फिर एक बार दो बार किया नहीं आया, इसने फिर दो बार किया फिर पानी आया, इसने फिर एक दो बार किया फिर पानी नहीं आया, इसने एक दो बार किया फिर पानी आया, इसने एक दो बार किया फिर पानी आया, तो इस तरह से उसने पांच-दस बाल्टी पानी निक प्रवरज में करते जहां जाएए उखा वहाँ पढ़े सूखा एउखहा विक्ती जाता है वहां पर सूखा आ जाता है एए उखाट से हो गया सूखा कैसे हो गया एकुली ग्राउट लेवल अलग अलग था यहाँ पर 10 बार एंट पंप आगे पीछे करने पर पानी की सत्य बिल्कुल उपर आ गई थी लेकिन दस्वी बार वो हदोस साइट होकर उसने त्याग दिया लेकिन इधर वाला जो था उसका पानी ही दस बार का था तो इधर तो पानी खतम हो गया और ये वाला जो था इसके बस अथा सागर आने वाला था कि वो सौ दो सो पान्सो बाल्टी भर सकता था लेकिन उसने दूसरे वाले से प्रतिस परदा करी कि उसने दस बाल्टी भर ली मेरी एक भी ने की मेरे प्रयास विफल जा रहा है मुझे अनबूती नहीं हो रही है तो हम देखते हैं कि उसी जी को जल चड़ा के आया और वो हनमान जी मन्दिर जा रहा है उसकी गाड़ी आ गई उसी नौकरी लग गई प्रभू जी वो तो कोई भजन नहीं करता बस एक वासी पीते खाते लेकिन मंगलवार को बस ऐसे कर लेते हैं उनकी तो यह हो गया हमारा कुछ नहीं हो रहा हम क्या करें हम क्या करें हम और यह धहरवाज ब किसमें है शक्ति धेर की धेरवान नहीं है ना वक्ति का मार धेरता का मार गए रूप गुसा मेरे लिए कि शादियों कर आई बहुरानी सास करती है कि अगले दिन सुबह उठ करके हमारा पोता कहा है अगले दिन कैसे देगी हो तो कैसे करेंगे कैसे वो पोता दे नाती दे कोई से दे उसके लिए कम से कम कितना इंजार करना है इतना भी इंजार नहीं है तो धहरवान जरसे सास धहरवान होकर कि इंजार करती है दस महीने ब्यात कहती है अभी भी नहीं हुआ पर एक साल अभी भी नहीं हुआ इंजार करते रहते है वो इंजार लेकिन कोई लोगों का डाइवोर्स हो गया है मुझे एक आयत यह माता प्रभु जी माता जी प्रभु जी वो भूले हमारी इन लॉज हमें निकाल रहे हैं घर से इसको निकाल रहे हैं क्योंकि हमारे घर संतान होगी यह कैसे पता करें तो जब मैं स्कूल में बढ़ दा था तो हमारी जो बैलोजी की टीचर थी ने साइंस पड़ाई किया था तो कहती थी अभी एसा जमाना आ गया है इतने सब केस स्कूल टाइम में अभी तो उसको भी गए हुए 25 साल बीद गए है वो कहती थी कि टीचर हमारी कि आजकल कुंडली मिलाने से अच्छा है कि यह ना लोगों की हेल्थ चार्ट्स मिलाए जाए कि दौ आदमी दीर दीर आज अधेर अवस्ता में पहुंचा था 30-35 पर शादी करता है 30-35 पर तो जो पुराने जवाने में होती थी लेकिन अभी तो यह 35 साल में कुमारी करन्या होती है एक मुझे मिले अभी एक प्रोग्राम में ओ तो नो 47 यर्स के हैस्बेंड वाइफ थे बोले वी आर न्यूली वैलिड वैरिड सेटारिस पर उन्होंने विवा किया जहां वानप्रस्ति का प्लान बता रहे लोगों को वहां वो ग्रस्ति का प्लान लेकर रहे थे मेरे बोले आपका आशिर्वाची मैंने का काम नहीं करेगा क्या होगा इनका कुछ नहीं होगा तो इस प्रकार से धैरवान बनना ची बगति के मार प्रकृष्ण-अनुभव में देर हो सत्ती है परंतु अगर तुका राम को कृष्ण मिले अगर मीरा वाई को कृष्ट मिले अगर रुब को स्वामी को कृष्ट मिले अगर जीव को स्वामी को कृष्ट मिले श्रीला प्रहुपात को कृष्ट मिले तो उसी मार्थ पर आपको क्यों नहीं आपके दुग भी दूर नहीं हो रहे, उनको प्रभू मिल रहे, धहरे वाल, अगला बोला ततत कर्म परवर्तनात, तो जो गुरु के दिया मार्ग है, ततत कर्म परवर्तनात, अगर उस मार्ग में चले, तो अपने आपी प्रतिफलित फल अपने आप राप्त होगे, गुरु अच्छा प्रभुजी पताईए, पहले तो गौडेमट में चौशड माला होती थी न, प्रभुपाजी ने सोला क्यों करती, सोला क्यों करती, चैतन महाब्रु तो बोलते हैं न, कि चौशड माला जो नहीं करता, उसका भगवान भोग स्विकार नहीं करते, इसलिए प्रभ से ज्ञान का चक्षू दिया, उस गुरु को वचन को ना मानकर अपना ज्ञान लगा रहे हैं, तो तुम ज्ञानी तो बन सकते हो, भग तो भग तो खरना करते हैं, गुरु का चार माला करके तुम्हें ले जाओंगा, तो चारम कर ले हो, घर गुरु जी आपका हैं हम तो को परिवर्तित किया हो ऐसे अचार पद्वी को प्राप्त गुरु को सरणागत होना चाहिए ना कि को भी साधान वेखती बोल दे माला मत करो तो उसको गुरु बना लिया तो ततत कर्म प्रवर्तनाद बहुत बड़ा प्रवचन है इस पर एक दिन लग जाए पूरा प्रवच की बात हमने करिए अपनी वृत्ति की जो बात करिए है सबकी वृत्ति होती जिसको मनो वृत्ति कहते है मनो वृत्ति क्या है अंग्रेजी में उसे अटिट्यूड करते है हिंदी में उसे मनो वृत्ति वृत्ति है जो हमारी एक चेश्टा वृत्ति की मैं कुछ करना चाहता उसकी एक वृत्ति है, किसी की बोलने की वृत्ति है, किसी की मौन की वृत्ति है, सबकी अलग-लग वृत्ति होती है, और उसी वृत्ति को मनो वृत्ति कहते हैं, मनो वृत्ति बनती है, उसका अट्रिट्यूड होता है, बहुत अच्छा गाया को, बहुत अच्छा खाना बना वाला हो बहुत अच्छा बोलने वाला हो लेकिन अजोस्की मनोव्रति बिगड़ी होई है ना विल्स स्बेखड़ा हो लेकिन मनुश्ची सुधमी रिये हो तो विक्ति को भगवान के पाजान के से उसकी मनोविरी अच्छ मुझे अच्छ चेमी उल्प काुशे कर वह पहिंगे पहले तो यही समयने पाते हैं गुरु जी के पास पैसे नहीं धोन फैसे नहीं के खुश पैसे हां है कि धुर्यूका कैसे पैसे नहीं कि प्रस्षन आयंगे अब वो यह प्रश्ठक वैसे और आन। पहले तो यह स्टापित कर लो कि यह जो है यह सई है जैसे भी है अब हमने इनको सरणागत कर लिया उसके बाद तो भक्तिकी प्रगति चालू होती इसलिए जब गुरु दिक्षा देते हैं उसका नाम क्या है इनिसियेशन इनिसियेशन यानि बिगनिंग शुरुवात लोग सोते हैं दिक्षा होगे घर जाके सोते हैं थोड़ा बहुत काम करने बहुत बहुत बाला करने अब तो दिक्षा होगे इसारी मेहनत तो दिक्षा तक की थी जबकि दिक्षा शुरुवात है भक्ति की समाप्ति नहीं है क्रिश्न मिलन की लालसा न समाप्त हो जाए तत्त कर्म परवर्थना जैसे कर्म कह दिये वैसे कर्म करना चाहिए यह वृत्ति माननी इसे मनवृत्ति कहते हैं फिर असंग त्यागाद असंग का त्याग कर देना चाहिए असंग त्यागाद क्या है कर्मी लोगों का त जाक कर दो जो लोग कर्मी है ना कर्मी कौन होते हैं क्रमी क्रमी होता किड़ा क्रिमी से कर्मी क्रिमी एक किड़े जैसा जीवन है जैसा जीवन है जब बारिश अभी चल रही आज कल तो पतंग्या आते हैं केंडल लाइट में रात को किती देर मर जाते हैं एक रात में मर जाते हैं पर आपको पता है एक रात में वह बच्चे भी पायदा करते हैं शाधियां भी करवाते हैं उनकी बैंकरी होती है बच्चे पालते जोता है और सुबह उनका समाज, समुधा है, समापत हो जाता है तो उनकी आयू कितनी छोटी है 12 घंटे से भी कम तो हमको हसी आई कि ऐसा दोड़ी हसा था भ्रह्मा जी की दृष्टी में भ्रह्मा जी का एक दिन एक हजार चत्रुगी के बराबर है एक हजार चत्रुगी समझते हैं एक चत्रुगी में सत्युक्त रेता द्वापर कली है यानि 43,20,000 वर्ष को गुणा करो एक हजार से, इतने जीवन बीत जाएं साल तब जाकर ब्रह्मा जी के 12 घंटे पूरे होते हैं उसे कल्प पहते हैं उतना ही ब्रह्मा जी का रात्री होती जैसे पुरला करते हैं ऐसे जब ब्रह्मा जी के 360 दिन बीत जाएं तब एक वर्ष पूरा होता है ऐसे 108 वर्ष बीत जाएं तब ब्रह्मा जी समाप्त होते हैं उन ब्रह्मा जी के लिए हमारी आयू क्या है शादि कर रहा है प्रिंटिंग प्रेस में यह क्यों प्रिंटिंग प्रेस में जा रहे हैं कार्ट चपवा हैं काले इस के सिय वृत्ति यह उतлан कि अपने परिवार से इतने आ सकते हैं कि प्रभु की और बढ़ने के लिए अग्रसर होने के लिए प्रत्नशीली नहीं है, प्रयास तो करो, लालसा तो रखो, मिलेंगे तो मिलेंगे तो बाद है, प्रत्नशीली नहीं है, इतने अट्याच है अपने परिवार से, इतने अट् अच्छे घर में शादी करनी है क्यों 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 करने अच्छे घर है अच्छे आपका सुखी यह जानने के बाद में भी हम अपने बच्चों के लिए का ढूंडेंगे सुखी पर ही कभी नहीं मिलेगा यह वृत्ती ही गलत है आपको कुछ नहीं डूड़ना से एक ऐसी नौकरी मिल जाए प्रभुजी जिसमें बच्चा सेटल हो जाए आप सेटल लाइफ में सेटल डूड़ने नौन पर्मनेंट जीवन में पर्मनेंट नौकरी की तलाश तो यही है असंग ज्याग क्रमी जो होते हैं न क्रमी किडे उनसे सीखना चाहिए वह है कर्मी लो कर्मी क्या करता है सुबे से रात तक बस अपने संसार अपने परिवार अपने धन अपने सुख की सोचता है पहले के पच्चीस साल पैसा बनाने की टेंशन रखता है फिर पच्चीस से पचास उस पैसे को लगाने की टेंशन रखता है फिर पचास से पिचत्तर उसको बचाने की टेंशन रखता है कि बच जाए लूट ना ले कोई मेरा पैसा और पिचत्तर गयाज उसे पता चलता है सब कुछ वर्थ चला गया कुछ गाओं है बिहार में वहाँ पे लोग रात को गमच्छा बांद कर अंगोठे पर सोते क्योंकि गाओं के उनके उनको पता है कि हमारे बच्चों को हमने ऐसे संसकार दी है रात को प्रॉपर्टी के पेपर सोते सोते अंगोठे लगवा लेंगे तो रात को गमच्छा बांद कर सोते अंगोठे पर गाठ बंदवाते पत्नी से करें बांदे अच्छे से गाठ महारत में है अंगोठे पर गमच्छा बांद कर सोते रात में लोग को अंगोठा ना ले जाए और एक रिक थी था उस पिताजी के अंगउंठा लेने के लिए इतना उताता उसने ले लिए पिताजी जग व móग गए त़िद्धा है चिहां कर रहा है रहे है फिताजी अवार्च देणी रहे तो मैं आंगउंठा आपका मेरेको प्रॉपर्टी मेरी हो गए तो पिताजी ने उसके ऊपर उल्टी कर दीए इतनी आसकती है लोगों के इतनी अटेश्मेंट वाले इस पतंगे रूपी क्रिमी जीवन से जो लोग है उनको कर्मी कहते हैं इन लोगों का संग करोगे आप आप में करते कैसे छोड़ें हग नहीं छोड़ोंगे तो वो नहीं मिलने वाले यहीं रहो यहीं रहो मुश्किल है लेकिन असंभव नहीं है इचूड़े इसका लाविश नहीं चोड़कर घर से बाहर निकल जाना कि बात है छोड़े मनोवरिटी सो क्यसकों दो दूल कोई कर्च पकता नहीं निकल जाता सारा पानी डालो पानी भाल कर फेको मिट्टी के अईसे बन जाओ कुछ भी बोलते रहे लोग ठीक है सुन लिया आपके बस किये तो कर दो फ्रेम से बात कर लो नहीं को बस किये तो बोलो आएविश्ट उनसे डिस्टर्ब होने कि बली चड़ाओ बली कैसे चड़ाएं हम तो नहीं खर सत्ते प्रभु जी लेकिन परिवार को नराज भी नहीं कर सत्ते बली तो चड़ानी पड़ेगी मैं अपनी चड़ा दो तो तो इतना को गभरा रहे मना कर तो हम तो नहीं करेंगे कोई समस्ता नहीं है तो मत समय ज़े तो मजज़ा उसकारी करम में मजज़ा करे फिर हमारे वो NHRAJ हो जाएंगे तो हो जाने दो तुम्हें वो NHRAJ कर सकते हैं तुमने नराज दे कर सकते हैं एक दि मुझे किसी ने बोला बोले वो प्याज का परांठा बनाते हैं उनके घर में और वो प्यार से बनाते हैं, तो क्या प्रभुजी हमें खाना ची कि नहीं है? मैंने का तो आप उनसे को कि मैं प्याज का प्रणड़ा खाने को त्यार हूँ? आप प्यार से मैं सुला मला कंधियम लेलो, आज लेंगे नहीं? वो इतना प्यार नहीं करते हैं, तुम इतना क्यों करते हैं, कि तुम उनके कान अपना नियम तोड़ते हो, क्या वो तुम एक साइड़े लग क्यों रख रहे हो, जब वो तुम्हारे साथ नहीं तो तुम उनके साथ क्यों रहो, लेकिन मन से सोचलो ये मेरे नहीं है, जब ये योगा तो करना चाहिए, करने से होगा, फिर योगा, शरीर की योगा कर सकते हो, कितना कर सकते हो, बोले शरीर माध्यम कलो धर्म साधनम, शरीर की माध्यम से कल्यू के धर्म का साधन होता है, लेकिन इतना भी नहीं लग जाना है, कि हमारा रास्ता ही छूट जाए, अब ऐसे जो कर्मी हैं, ज्यानी हैं, योगी हैं, मायावादी हैं, मायावादी कौन होते हैं, जो कहते हैं, सारे देवता बराबर होते हैं, सारे रास्ते एकी तरफ जाते हैं, ऐसे जो मायावादी को मायावादी कहते हैं, उनसे बोलो सारे रास्ते कर एक तरफ जाते हैं, तो तुम अल तो यह पन थी उनका गलत है तो इन लोगों से कैसे जीता जाया तो एक कथा बड़ी सुदर आती है कहते हैं कि एक मचली मार था और उसने मचली मारने वाला जो विक्ति होता है उसने अपनी रोड में दाना फसाया था और लेकर के मचली को पकड़ने गया था तलाब के किनारे बैट गया जब मचली पकड़ने बैठा तो कोई मचली उसके कांटे में नहीं आ रही थी उसको बड़ा आश् मचली फस नहीं रही है, तो उसमें पुरश्ण किया, मचली फस नहीं रही है, तो वहाँ बैठा इक विक्ती था, वो हसने लगा, बोला कि जी मचली इसलिए नहीं फस रही है, क्योंकि कुछ दिन पहले यहां ससंग हुआ था, और ससंग में उन्होंने कहा था, मौनंद सर्व विजय थे, मौन विक्ती हमेशा विजय प्राप्त करता है, तो इसलिए मचली उन्होंने अपना मूँ खोलना बंद कर दिया, हम मूँ खोलेंगी तभी तू कांटा मूँ में जाए, तो ये बात बिलकु सच है, हमारे उपर भी ये बात एपलाई होती है, कि हम क्यों फस्ते संसार में, क्योंकि हम बोलते हैं, आपका परिवार के किसी रिखती ना को कुछ कमेंट कर दिया, हाँ, हाँ, हो गई तुम बीरा भाई, ऐसे नहीं होती, तो तुम तुरंत ही उनका उत्तर देने लग्जा हो गई, कि हाँ, मीरा भाई तो नहीं हो सकते, लेकिन प्रयास्तों करना पड़ता है, प्रहुपाची कहते हैं, गरंतों में लिखा है, गीता में लिखा है, का लिखा है, किसने लिखा है, कौन था, वेद व्यास तो इनसान थे, आपकी चर्चा युद्ध में बदर जाएगी, तर्क भी तर्क होगा, तो इसलिए क्या रहो, कुछ समझाओ, प एक बार एक कवी थे, कवी जो थे, जो कवीताएं गाते हैं, वो एक हलवाई की दुकान पर पहुंचे, जलेबी ली, और वहीं कहने बैठे रहे, इतने में एक कवु आया, वो भी जलेबी लेकर के चोच मार करके खाना चाह रहा था, तो उसने हट-हट कहा, तो उसने धही क अंदर मुँ मार दिया, कवे, तो जो वहाँ पर बैठा विक्ती था, खलवाई, उसने उठा कर एक पत्थर, जोड से कवे वो खिच के मारा, तो कवी वो के लगा, और कवे की मृत्य हो गई, तो वहाँ पर एक कवी बैठे थे, उन्होंने एक पंक्ति लिखी, कहा, काग दह पर दही पर तो जानगवाई, वहाँ पर कुछ और लोग बैठे थे, उसमें एक विक्ती था, जो कि मुनिंगरी का काम करता था, यानि कि क्या बोलते हैं, कैश, एकाउंटेंट, एकाउंटेंट, लेख पाल, लेख पाल था, कागजों में हेरा फेरी करता था, तो उसको कि लगा, उसको लगा, कागद, कागद ही पर जान कवाई, उसको नौकरी से निकाल लिया गया था, तो बोले, सच बात है, ज्ञान प्रावद भा, कागद ही पर वहाँ पर एक विक्ति था जो की प्रेम तो नहीं कह सकते संसारी लंपड टाइप का विक्ति था किसी इस्तरी से प्रेम करता था लेकिन उसने पैसे के चकर में उस पुरुष को छोड़ कर किसी और से विवा कर लिया तो इतनी सुंदर भी नहीं थी लेकिन कहते हैं ना मतलब जैसी भी हो अगर एक बार विक्ति उसके इसमें चक्कर में आ जाता है सब कुछ गवा देता है तो उसको विक्ति भी बनाया था उसको क्या लगा कह रहे हैं का गधी पर जान गवा है का गधी पर जान गवाए हो एक बोला का गधी पर जान गवाए हो एक पंक्ति के अलग अलग मतलब जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरतिन तो इसलिए लोग शास्त्रों को समझ नहीं पाते हैं और अपने अनुसार आपको बोताएंगे जैसे ज्यानी कर्मी लोग अपने कहवते ले आएंगे जैसे एक कहवत है घर का वेधी लंका डाये एक सही कहवत है इस और अगर विभीशन बेदी है तो क्या राम को मालूम नहीं है क्या राम अग्यानी है राम को जब वो बताएंगे तब ही पता चलेगा फिर राम बर्मात्म कैसे हुए तो ऐसी कुछ कहावत है जो कि लोग प्राय बोलते हैं इस नातन धर्म के उपर कालिक है इसे बहुत सारी बातें आईगी जो कि वृत्ति के अनुसार देखी जाए शास्त्र के अनुसार देखी जाए तो गलत है जैसे एक है बोलते हैं उसमें एक बार एक चंपक फूल था चंपक कैसा होता है वाइट कलर का थोड़ा पीत रंग होता है श्रील प्रहुपात को बड़ा पसंद था तो एक कवी ने लिखा है कि ब्रहमर चंपक के उपर नहीं आता है क्योंकि उसमें रस नहीं है तो ब्रहमर जो भौरा है वो चंपक पर नहीं आता तो कहते हैं चंपक वरणी श्री राधिका और ब्रहमर शाम को दास ब्रहमर जो है वो शाम का दास है तो कि प्रकृष्ण कैसे हैं काले हैं तो उनका भक्त भी काला है तो बोले चंपक वरणी श्री राधिका ब्रहमर शाम को दास तो क्यों नहीं आता बोले आप निज की जननी मान कर भ्रवर ना आवे पास अपनी माता मान करके भ्रवर उनके पास नहीं आता है कभी ने ऐसा लेकिन अगर देखा जाए तो राधर रहनी मा है कि नहीं है किते लोग मानते राधर रहनी हमारी मा है एक तो यह मानना फिलासफी के गलत है अगेंज्ट है तो कि गौड़िय विचार धरा में राधर अनिया मान नहीं है आप कौन हो आप कौन सी भक्ति करते हो हरे कृष्ण महामंत्र क्या है रास्पनित में प्रवेश करने लिए यानि मंजरी सखी या गोपी भाव से आप राधर अनि के आप हमारी कौन है समुदाय क्या है रूप गोस्वामी रूप मंजरी लवण मंजरी राग मंजरी हम उनकी भक्ति करते हैं तो राधर अनि को मामंत्य है जहां मां आ जाएगी मां तो फिर रास होई नहीं सकता हो सकता ह मेरे माँ है तो पिर तुम पर माता पिता आगए माठा पिता तो सम्मान की दृष्टया के समय रिष्ट प्रेम क्तम हो गया प्रेम कर दों कि लार्स्ट है कैसे पूरी आप कृष्ण को अशर और अशर बाव आगया क्योंकि नादा कृष्ण को माता पिता मान कर क्या करता है प्रणाम करता है डर के रहता है जहां डर है आप पांचो रस समाप्त हो जाएंगे ना आपको मादूर मिलेगा ना आपको साख्य मिलेगा ना आपको ना दास से दास तो मिल जाएगा लेकिन तीन जो प्रमुक है वासल्य साख्या और मादूर ये तीन और तूट जाएंगे टूटे के नहीं टूटे लेकिन आप शास्त्र की दृष्टी से देखेंगे तो लिखा होता है कि राधा रानी इस इन एटर्नल मदर लेकिन एटर्नल मदर किस चीज के लिए भगवान माता, पिता, धाता, पितामा कृष्ण के थे तो कृष्ण की अंतरंगा शक्ती होने के कारण शी इन एटर्नल मदर पर एक भगत की क्या भावना होने चाहिए भगत की कामन होने चाहिए जो गोपियों की कामना है क्या? कि राधा कृष्ण का मिलन कैसे हो युगल जोड़ी कैसे साथ हो एक दूसरे को रूप मंजरी क्या कहते है जा करके? कि चलो चलो राधा कृष्ण की जूलन स्थलीर सजाएगे जूलन लगाएगे थाकि राधा कृष्ण का मिलन हो माता पिता का मिलन क्योंग रवाता है? है चलो मामा, ममा चलो पिताजी के साथ कमरे में आपको छोड़ते कुंच में बना करके करता है को बच्चा जा मां आ गया है वहां पर यह तो प्राइम कमा टूट जाएगा प्रेमा प्रेमा कुंची बात है यह बजन रहसी की बात है लेकिन जैनरली कृष्णगर परम पिता है तो गुलते हाँ वहां तो माधुरी की बात हो रही है हमें अगर हमें प्रिवेश करना है गोलोग वरंदावन धाम हमें कल गोपाल चंपू पढ़ रहा था गोलोग प्रतम अध्याय तो गोलोग का ही वर्णन कर रहा है कहां कृष्ण है नंद येशुदा के पास भी कृष्ण बढ़ते है बीच की करने का जो कमल पुष्व की बीच की करने का है कैसरी उसकी उपर अत्म सिंगहासन पर कृष्ण बैटे है पर इंतजार में कि कब राधर रही आईंगी तो अगर नंद येशुदा आ जाएं तो क्या रास होगा बल्राम जी आजाए तो रास नहीं हो सकता और आप लोग घरे कृष्ण क्या करते हो श्री मती राधर रानी है कृष्ण मुझे अपनी कौन सी सेवा में लगाई है बहुत राधर कृष्ण का जो निरंतर नित लीला चल रही है उस सेवा में प्रविश्च कैसे होगा आप त तो तुमारा प्रेम का संबंदी नहीं स्थापिए अजया संबंदी नहीं है वा अभिद्य क्या हो प्रियोजन क्या प्रशंग दिखा सेता हूं मैं आपको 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 इतनी गहरी बात हैं हम कैसे पड़े भागवत में लिखा है राधा कृष्ण कभी आरती स्विकार नहीं करते राधा कृष्ण की कोई आरती नहीं होती राधा कृष्ण के स्थर पर तो प्रेम है वह आरती है आरती तो केवल उन्हीं स्वरूप में लक्ष्मी नरायन जब प्रकट होते हैं तो आल्टर में एक विक्ती दुख्मणी द्वारकादीश या फिर लक्ष्मी नरायन भाव में उनकी आरती करता है कि जहां वो राधा कृ क्रिष्ण हो गए गोपियों ने कव आर्थी करी क्रिष्ण के लिए और भागवत में लिखा है यह प्रभुपाजी के तात्पर में है चौतिस कंद में है तो आप पढ़िये उनको तब आपको बज़ए इसलिए भागवत को पढ़ना यह वाक्त संग में है भागवत अगे करने लग जाते हैं अपने खरीद लाते खुद पढ़ते रहते हैं समझ कुछ न्यादा हो कहीं की कहीं निकल जाते हैं जैसे मैंने बदाया है ना एक ही शब्द के कागज ही पर जाने गवायो का घदी पर जाने गवायो तो एक शब्द के कितने परियावाची शब्द है एक संस्कित शब्द के 32 अरत है करें समझेंगे तो शास्त्रों को इतना कच्छा या छोट अच्छा अब विक्ति बोले है एक विक्ति बोले कि मैं भक्ती चाहता हूं कर्श्ण परेला चाहता हूं उजागर कैसे होगी उजागर करने काती रूपुशानिय बताया अुट्साहाँ निश्चयात धैर्यात उतत कर्मप्रवर्तनात संग त्या画ाच सतो भृत्ती सतो भृत्ती मनों मृत्ति कैसे हो सतो सतो वृत्ति क्या संतों की वृत्ति हो संतों में वृत्ति हो उटपटांग चीजों में वृत्ति ना हो संत में वृत्ति हो संत कौन है जो शास्तिक प्रमाणों के साथ बात करते हो सास्तिक प्रमाणों से बात करते हो एक जन्न में प्राप्त हो सकता है कि मैं नहीं होसता है कि क्रमिक विकास एक विकति नास्टिकता से पहले कि अस्तिक के बाद वो धीरी-द्लीिक करता है और शात्य धर्म मैं कि स्यारे धर्म शात्य धर्म में शक्ति की उपासना है शेव धर्म में शिव की उपासना है गाणपत्य धर्म में गणपती की उपासना है शौर धर्म में सूर की उपासना है शिल भक्ति उन्हों ठाकूर करते क्रमिक विकास होता है नास्तिक से आस्तिक होते हैं आस्तिक बनन वह वैशनव धर्म तक पहुंचते हैं, एक जीवन का काल नहीं है, भगवद्गीता में निकाली एक श्लोक है, छटे ध्याय का, 45 नमबर श्लोक, उसमें कृष्ण क्या कहते हैं, 45 क्या कहते हैं, प्रियतनात यत्व मानस्तू, भुली है, योगी समसुद्धो किल्भिशा, अनेक जन्म समसिद्धो, तदोयाती परामगतिम, क्या मतलब है, प्रियतनात यत्मानस्तो, यत्माना यानि की endeavoring, यत्माना, प्रियतन करना पड़ेगा. जो लोग प्रयत्न कर रहे हैं प्रयत्नात्न प्रभपाद ने लिखा rigid process दढ़ता से जो इन नियामों का पालन करेंगे ऐसा नहीं होगा आप राधा कृष्ण के माधुर्र में सोच के बैठ जा मैं गोट्पी हूँ, मैं मंजरी हूँ मैं यह नहीं मानूँगा, इससे नहीं होगा imitate नहीं कर सकते आप फिर सहजिया बन जाओगे या फिर सक्खी बेकी संब्रदाय में चले जाओगे सक्खी बेकी में वो लोग अपने को सक्खी मान कर बढ़ जाते हैं सक्खी बेकी बन जाओगे या सहजिया बन जाओगे लेकिन प्रतना यत्मानस्तु जो लोग प्रतन कर रहे है इस मार्ग में योगी समसिद्धो कल्विशा वो योगी भग्त योगी का सारे के सारे कल्मश ठाकों की धोड़ा लेंगे प्रतन करते करते हरी नाम के माध्यम से अभी बताया इसी पर विश्वास होना चाहिए कि हरी नाम में ही वो शक्ती है। आप ढोडने मत लग जाओ कि कैसे पाएंगे गोपीभाव कैसे पाएंगे। हरे गुरुजी ने कैसे पाया प्रभुपात ने कैसे पाया उसी हरी नाम से पाया ना तो आप भी वैसी पाओगे ततत कर्म प्रवरतनात यही तो बोला उसी कर्म पर चलना है जो गुरुजी का बताया कर्म है प्रतनाध यत्मानस्तु योगी समसिद्धो किल्विशे अनेक ज वागवान नेक जन्म संट्थो पढ़िये। इसका मेनिक क्या लिख ये ट्रांसलेशन पढ़िये। कर दो से प्रकुलूरों की नियुनिंगा प्रिस्ट कर प्रुरर्ट इस प्रिक प्रिके निवड अपर्यु क्रिफू किले डिकेन वे गिछिन के पर भसnder शीर्चों श्रीक्रिष्णा उसे वर्ड प्रेफ नाग यताम मानस्तु विच मेंस स्ट्राइविंग हार्डर देन बिफोर पहले से भी ज्यादा आपको और द्रट मानलीजी आप आज माला प्या गए आपको लगते पहले जन्म में आगे अनेक जन्म समसिद्धों पिछले जन्म में कुछ किया था थोड़ा रह गया फिर थोड़ा रह गया हर बार कुछ ना कुछ किलबिशम कुछ कलमश रह जाता है अनेक जन्म समसिद्धों सारे जब जन्म सिद्ध हो जाएंगे तब जाकर के आपको यह मार्ग मिलता है तो इसलि किसा प्रयास करना है ततो यांति पाराम गतिम परम गति की प्राप्ति ओ क्या रिजिए अब फिंडिकेट्स डिपर गाल इंपर दान इंपर दान इस लाइए तो तो आप unsuccessful रहे पुर्व में हुआ नहीं तो उस योगी को इस बार ये माला में लिए असे मत समझ लो कि प्रभुजी ने दे दी माला आमको नहीं नहीं पिछले जनम में आपने किया गुरू के पालन नहीं किया इसलिए वहां दुबारा इस जनम में आपको गुरू तत्वरू फिर क्या होगा ततो यांति परमगतिम परमगति की प्राप्ति होती है इसी जनम के अंदर हो जाए तो अच्छा है ऐसा शास्त्र में वर्णन किया गया तो इसको लेकर के यहां पर बहुत सारी चर्चाएं हम करते हैं खास करके हम इन चर्चाओं को करते वक्त याद रखे ह झीवन का परम लख्ष क्या है कृष्ञ मिलन की को शना से में इस पार का टाइम वेस्ट ना हो जाए प्रयोजन से दोने चींए कह प्रयोजन की ऐ सप्रियोजन पर्योजन के बार में पता होना, बोध होना, जैसे नॉर्मली एक उधारन शुरूप में देखें, एक माँ चाहिए की मेरे घर में अच्छी भव आजाए, मेरे घर में अच्छी भव आजाए, एक नॉर्मन सा उधारन ले रहे, लेकिन उसका लक्ष क्या है, प्रियोजन क्या है, अच्छी, अब अ जबती हो पैसे कर वे लाई हो कि देज अच्छा लाई हो कि वो सुंदर हो कि काम करने वाली हो कि मेहनती हो कि सुभर उठती हो इसके अंदर बहुत सारे सब्टाइटल्स आ जाएगा उसके तो प्रियोजन तो पता है लेकि प्रियोजन का बोध नहीं है जब अच्छी आया थी क्यों चाहिए उसका परपस क्या है तो ऐसी कृष्ण तो चाहिए कृष्ण प्रेम तो चाहिए पर करेंगे क्या कृष्ण प्रेम पाकर अगर आपसे पूछा जाए सबसे पूचू मैं कि अगर आपको कृष्ण प्रेम मिल जाए माता जी तो क्या करेंगे कृष्ण प्रेम ऐब आपको प्रेयोजन तो पता है प्रियोजय कंधी नहीं आप किन दर्ड़ का में Sinner कथा कहा सुनों गेक करूद घृती संता है ऐसी आतर तकलीफ होती है यहम दर दर्द होने लगजाएगा कृष्ण विरहा मैसुस होने लग जाएगा पल-पल कृष्ण नाम से ऐसा हो जाएगा विक्ति बस धिहल हो जाजागा आपर सुनने पाएगा वादी प्ली सिवाई है वहां पर सेवाई है जैसे अगर अब मंत्रों की सब्सक्राइब देखे तो जो किसरा वाला मंत्र जो है क्या ट्रनातापिशुन जैना ने ने जैसे में जैसे की अफर को गिन्दै क्रे बडेद कर रैं महीं और फिन्देफ discs कर दोां वाल है वहां भी वह वह उसे वी peeling कि अधिवा तो ठीक है लेकिन सेवा में क्या उनकी खूशी के लिए उनकी प्रसुनाता के लिए राधा क्रिश्ट के मिलन के लिए रुमामंतर में जैसा है रास का हमेसा आयोजन दरना सेवा का अब परपस होगा जिसको कृष्ण प्रेम मिल जाएगा वह वेतिक क्रिश्ण प क्रिश्ण प्रेम मिलेगा भई हम क्या गाते हैं क्रिश्ण से तुमारा क्रिश्ण दीते पारो तो मारा शकति आचे तो वो क्रिश्ण से तुमारा क्रिश्ण जिसके है उसके बास क्रिश्ण प्रेम है तो वही तो क्रिश्ण बाट रहा है इसी को तो पाने के लिए दाई त उपाचे, पाचे, इसलिए तो मैं आपके पिच्छी पीचे चल रहा हूं, कि वहां कृष्ण जो आपको मिलने हैं, वह मुझे भी ले देजा, कृष्ण सेवा ये है, क्रिष्ण से प्रेम होने का एक रिष्ण वित्रन करने का मन करता है, गोपिया, इतनी प्रेम में मुक्त होती है कृष्ण के लिए, जो वहाँ गोपिया, जो मखन बाटने जाती है, उनकी मुक्त से यह नहीं निकलता, मखन ले लो, दूद ले लो, क्या कहती है, गोविंद ले लो, गोपार ले लो, कृष्ण ले लो, हे माधव, हे याधव, हे सक प्रचार नहीं करते उनको अंच मात्रविक कृष्ण प्रेम का नुर्भव नहीं हुआ है जो उपने घर में रहके बजन करते हैं अपने असुर कुल के सभी लोगों का उद्धार कर दूँगा, तब मैं प्रभु आपके धाम में होगा, कितने असुर थे, 12,000 राक्षस असुर कुल के बालत थे, जिन सब को उद्धार करने का प्रला जिनका अब में होगा उसके प्रचार के दूगा, बहत्तर 1000 असुरों के ऐसा है जो कि रिजिस्टर्ड है कि प्रभपाजी बैटे है और भजन गा रहे हैं और उपर जो उनके पहले डिसाइपल थे प्रभाकर मिश्रा वो यूनिवर्स्टी के प्रोफेसर थे वो उपर रहते थे प्रभपाजी को नीचे का एक कमरा दिया था जैसे माताजी उपर रह और फिर उठाकर ले गए खराब नहीं तक चलता रहा है तो उन्होंने डिस्टर्ब नहीं कि एक बार जब तीसरे दिन वह अपनी युनिवर्स्टी से वापीस आ रहे थे तो उन्होंने देखा कि आज स्वामी जी खड़े हुए हार्वोनियम नीचे रखा रो रहे है रुक रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ तो उन्होंने का कि स्वामी जी आप किसको रुक रहे हैं कि प्रभाकर तुमने नहीं देखा अभी अभी तो कृष्णी यहां से गए और अपने गोलोग की माला भी मेरे गले में पहला कर गए है तो प्रभाकर मुश्रा कहते हैं वहां गोलोग की जो माला थी उसकी सुगंदी ऐसी थी कि मुझे यूनिवर्स्टी तक सुगंद आ रही थी पूरे जहांसी में फैल गई थी इतनी सुगंदी थी और वो माला की जो फूल है पुष्प पूरे जहांसी क्या पूरे मंद्धर प्रतरिश्क पूरे भारत में ऐसे को पेना सता है कि एंदे की माला चलती मोगरा की चलती गुलाब की चलती कौन इसी पुष्प आ गए हमारे यहां पर कैसे आगह यह पूद आ लेकिन उस समाने उस काल में कैसे आ गए रोपा जी रो रहे थे मज जाओ मज जाओ मज जाओ कृष्ण आये माला पर नहीं थेंक यू बोला धन्यवाद कि तुमने मुझे अपने हिर्दर से आतुर उकाज अब ऐसे कृष्ण प्रेम को प्राप्त करने वाले विंदावन को चल जिसके बस अधिक धन होता है ना वो बाटता है जिसके बस आज इह एक फांबानी जईने इतनी बड़ी शादी करी क्यों और ना करोड का पैसा है तो पा lihat िसपर शाइरा क्रोडी लगा दिया शादी इसपर धने मॉधता है जिसमें मिठाई हो मान OP आपके घर मेंदस किलो म प्रदानता जादा होगी अधिक मात्रा में उसका वित्रण होगा जिसे राष्ण प्रेम होगा वाटेगा गौर्किश्वद बाबाजी के कॉंटेक्स में इसको नहीं करेंगे गौर्किश्वद बाबाजी जो हैं वो एकांतिक भजन करने वाले सिद्ध-preneौली को प्रत्षिक्षा देने वाले साधू थे जो कि उस दोनों तरह का एक्शाम्पल स्थापित करना या न घराइन तो उस समय जो साधू विष्ड अजन इसकी जो अवस्था होती इस लिए इसलिए है क्योंकि एकांतिक भजन करके उनों ने रादा कृष्ण का अनुभव?! और फिर उस अनुभव का प्रचार हो तब जाकर के इस हरीकता का विस्तार हो लेकिन हरीकता का विस्तार कैसे होगा अनुभव तो पता हो अब तुम ज्यान से पुस्तक से पर तो सकते हो लेकिन अनुभव कैसे बता होगा अभी जो मैंने बता है ये प्रहुपाजी का अनुभव है है अब जो यह आफ वो मैं तो बता रहा हूं जिसको वह स्के सोच क्या स्थिति कभीर जूँ पीर अब जो थे उनके पास एक दिख विजय पंडित आया उसे तिог मेण निशा दिख विजय करी के दिशाओं की विजय प्राप्त करी थी दिग विजय पंडिता आया कहता है कभीर मेरी मां कहती है तुन्हें में जीता होगा नेकिन ऐक बार कबीर को जीत कर दिखा देगा तो मैं मनूगी कि स्ट्री यह कुझे ऐसीं क्लिद WOW इतना बड़ा सेर्टिफिकेट ले के आया था स्ट्री यह को गया कभीर जी गबला कभीर आप आपसे शास्त्राथ करना कभीर जी बोले मैं पास तो इतना ग्यान नहीं है जो कि मैं आपसे शास्त्राथ कर सको मुझे छमा करें अच्छा तो हारते हो बोले हां हार गए तो लिग दो लिग दो तो उन्हें चिट्टी पर लिखवाया दिख विजय पंडिक जीता कभीर हारा नीचे साइन करो अब कभीर तो साइन भी करना नहीं जाना तो उन्हें शाही में वो कलम होती थी और डुब होई और हाथ से लिख दिया का बड़ा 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 इसे करें घर गया दिख विजय पंडित बोला लो मा अब तो मुझे मानोगी मैंने पूरे विजय दिख व करें यह कैसे हो कि दिखाओ करें तो मैं नहीं लिखा था अच्छा इसके पास को सिद्धी लगती है वापिस गया बोला तुमने चाला की करी है बदलो इसको लिखो दिख विजय पंडित जीता कभीर हारा बोला मुझे लिखना नहीं तुम लिख लो मुझे बस तीन अक्ष बोला कभीर जी एक बात बताईए यह ऐसा कैसे हो रहा है मैं राम का भक्त हूं मैंने राम का दर्शन पाया है राम की कृपा से जो हो रहा है मैं कुछ नहीं कर रहा हूं मैं कुछ नहीं कर रहा हूं मुझे चमा कर लेकिन मुझे यह अनुभव जानना है कि ऐसा कैसे हो रहा तू कहता लेखन की लेखी, मैं कहता आखन की लेखी, तो अनुभव जो होते हैं वो संतों के पास होते हैं, इसलिए वरना गीता तो बहुत सालों से है, लेकिन वो गीता हमारे जीवन में भागवत, हमारे जीवन में क्यों प्रवेश नहीं करते हैं, कि हम संतों का संग नहीं क सादू का संग करने का क्या मतलब है अब यह सादू संगी तो चल रहा है चर्चा चल रहा है अब इसमें यह वाना देख रहा है वो मुबाइल में देख रहे हैं वो कहीं और देख रहे हैं तो सब अलग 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 जगा देख रहे हैं इससे हमने क्या पाया कहीं लिखा कहीं उत्कंठित हुए, कहीं रोमांचित हुए कहीं हमारे हुर्दय में कोई पेज बना कोई जगा बनी जिसने हमारे कृष्ट ने हमारी जगा बनाई हो इतने प्रवच्छन के बना यह एक अपचारिता रूप में हुई कथा एक और हो गई चलो, बढ़िया है बहुत अच्छा है, प्रवुजी बड़े अच्छे है जय हो प्रवुजी, धन्यवाद आपका फिर जाकर ओप नमशिवाए ओप नमश्वाए तो यही रह जाओ अगए यही रह जाओ कुछ नहीं मिलेगा कुछ नहीं मिलेगा समय से निकल जाया खालिया अथायते खालिया जाना है यह जो अनुभवव है निकों लेकर के जीवात्म भगवत्धाम भुजाती है कि आघ्रावान में कि एंग। या कि प्रकूरण के नौने कि प्रयों नप चाहिए हमारे बिरंदावन्में जगा शिवजी भगवान का संग पाने के लिए आतूर रहते हैं, गोपेशवर महादेव में भगवान शेव गोपी बनने का भाव देते हैं, चकलेशवर महादेव में शिवजी बैटें गोवरधन में, मतुरा जाये जन्म भुमिय के पास में भूतेशवर महादेव बैटें, कामेशवर महादेव कामावन में जाएंगे, स आशेश्वर महादेव बैटे, आशा लगा के बैटे, काश कभी कृष्ण का प्रसाद मुझे मिल जए, तो उनकी स्थिति न समझते हुए भजन करना, इस धर्मिक्ता के नाम पर क्या है, गड़बड है, अब इसमें कोई शैव धर्मी हो, वो शिवजी को अपना आराद धिमा जाने, इसमें कोई गलती नहीं है, बिल्कुछ सही है, लेकिन इस जन्नम में वो हरी के धाम नहीं जाए, इस जन्नम में वो हरी के धाम नहीं जाए, क्योंकि जब वो शैवाई टोकर के, शिव पासग हो के शिव जी के पाद पहुँचेगा अपने अंतिकाल में, तो शिव कर देख लीजे प्रमान है चौथा सकंद भागवतम चौबीसमा अध्याय भागवतम में लिखा है रुद्र गीता उसमें प्रचेताओं के पुत्रों को जब वो तपस्या करने गए तो भगवान निस्वेम शिवजी ने उनको क्या कहा मैं तुमको एक गीत सनाता हूं क्या गीत है निकाला चौथा सकंद आखरी इस लोक निकालो क्या लिखा है हिंदी में बढ़ो क्या लिखा है नहीं पता आज आए प्रभू अपने सक्तियों द्वारा सुष्टी करने की प्रष्टार हम चार प्रकार के रुपों में प्रविश्ट करते हैं कि दोजय में श्ती वोकर आप उन्हें जानते हैं कि आपनी इंद्रियां का आनन्द मुझें अपनी इंद्रियों का आनंद ले रहे हैं इस बहुतिक स्विष्टी का तथाकति तुप ठीक से वैसा ही है जैसा कि अपने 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 में श्याइद एकत्रिक करने के तस्चाथ उसका आनंद लेती है तो यह कौन बोल रहे है मैं आपको दिखाता हूं आप इसको पढ़ों आपने आकरिश्रोप पढ़ा था यह पढ़िए आप 69 नंबर श्रोप पढ़िए यह लिखा है है राज पुत्रों प्रचेता के पुत्रों को कह रहे है शिव जी तुम लोग विश्वत्ध हिर्दय से प्राजाओं की भाति अपने अपने नियत कर्म करते रहो भगवान के चरण कमलों पर अपने मन को स्थिर करते हुए इस इस्तुति का जब करो इससे तुम्हारा कल्यान होगा क्योंकि इससे भगवान तुम पर अज्यादिक परसंद हो कौन कह रहे हैं शिव जी स्वैम शिव जी निकाह है और इसमें शिव जी ने भगवान से प्रात्ना करी है बुझे आपके उस सुंदर शाम सुंदर सुरू का दरशन पाने की अभिलाशा है इस प्रकार से ये रूत रिस्तिति अब ये भागवत की स्थिति को भी कोई नकार कर दे अजाम नहीं आए हमनमत भागत वागवत कर दें का रागल तो विए टीक क्याही लेवल का हो गो अब वले नहीं हमने तो सुना है थिर। तुम प्रमाणने मान रएव्यद व्याफ नहीं मान रहे भागत पुरुष के लिए भी कटिन है किन्तु आप है कि एक मात्र भक्ति से ही प्रसंद हो जाते हैं पुरुष जीवन सिद्ध का एक चुक ऐसा कॉन पुरुष होगा जो आत्मसाक्षात करके अनविधियों को अपनाएगा कोई और अनवीधि को अपना outta तो अन्न वीधिकों नहीं अपनाना है तो हम सभी देवताओं का सम्मान करें, उनका समान करें, लेकिन उनके पास जाकर के भहती काम नहीं, कृष्ण के पास जाकर भी भहती काम नहीं, इस शुत भक्ति अगर करना चाहें, मिश्रत भक्ति मा करना चाहें, तो कामना के साथ भी जाएं तो कृष्ण के पास जाएं, औ लाइन लोगों की दाता एक राम वेकारी सारी दुनिया सब खड़ी वही है राम जी के दरबार में मांगते रहे तो मांगते रहे तो शुद्भुक्ति की स्थर पर तो रंच मात्री मिश्रण नहीं एश्वर का मिश्रण एश्वर का मिश्रण शुद्भुक्ति का ये स्थर कि अरे विष्णा